हेलो गाइज स्वागत आपका अपने यूटीब चैनल स्टेड़ी विद अमन कुल में आज हम नाहें डाइरेक्टर अफ एडिकेशन जी एंसीट आफ देली की वोक्षीट नमबर 17 जो कि क्लास 9 के लिए है सब्जिट आपका साइंस है डेट है जिसकी 13 अगर्स 2021 आप अपना अपने अपने लिए अपने वोक्षीट कंपाउंड मिक्षर करेंगे जिग्यासा दीवी है व्लाइन अबाउट द इलमेंट्स बट वट वट आपकांट्स हमने इलमेंट्स के तो बारें पढ़ लिया तीन टाइप्स को ते हैं मेटल नॉन मेटल इन मेटलोट पर यह कंपा क्लोक्री काभा क्भा होगा चाहिए उट विच्ञोंब कहलेग्यशन को मिला कि मिला कि याणि ब्लचन Goyne हमारी ओ तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हमारा वाइज तो वाटर का फॉर्मूला क्या होता है अल्दा सब्सेंस डैट आर प्रेजें अरांट अर्मेर पाफ तो और मोर इलमें जादर जितने भी सब्सेंस हमारे आसपास हैं वह दो या दो से जादर इलमें बट इन नेचर लिदे टो बस थाप की सब्सेंस जादर इन नि्याशल खतेत네요 कि ए जाद टे डिखान इन वस्यांड मूंद केवाओं और मिक्षर की और आप उसले नेश्चन है धriters पालने लिपणदा थोंदेतर थे वोड़ाइन सब्सेंस बता रहे पाइज आ टिया फांड जा तर चांड में होती है निन इन्हीं कोई the brush ने कोई कैमेकल प्राशस कीन वाल-णMY कल इन सब्सक्राइड क्याइब को सब्सक्षर्मकर्स क्लोह ने थिंप्सक्रा यह गए लिए चाहिकिले फ्यूरी ने the properties of compounds are totally different from the properties of its constitute elements compound की property होती हो totally different होती element की अब यहां पर हमने 2 या 2 से एक हमने S2O element लगाया और एक हमने oxygen element लगाया तो यह दोनों element की property अलग अलग है बट अब जब हमने chemical process से fix कर दिया join combine कर दिया तो यह हमारा S2O बनाएगा S2O हमारा एक अलगी property शो करते है water की तो यह हमें बताएगा है तो इन जो compound की property होती है वो totally different होती है element की property से then हमें आगे बता रखे है देचेंज इसमें आगे हम देखते है mixture a mixture show the properties of constituent present और जो mixture होता है वो property कि इसकी दिखाता है जो इसमें constant present होते है the change into liquid or gas at a defined fixed temperature यह liquid gas में change हो सकते है fixed temperature पे when any two or more element or compound is mixed simply mixed together in any proportion they form a mixture किसी भी दो यह element यह compound को simply mix करा जाते है without any chemical process then they form a mixture its content can be separated only by chemical reactions like electrosis इसकी constraints को हम कैसे separate कर सकते है by the process a chemical reaction होती electrosis उससे सिर्फ a mixture can be homogeneous and heterogeneous like milk and air और जो mixture होते हैं वो homogeneous होते हैं heterogeneous होते हैं जैसे milk और air वो हमारे mixture हो जाएंगे इसका example हो जाएगा water common salt copper sulphate carbon dioxide and methane and इसके जो its contents can be separated by physical method और इसके constraint हम कैसे separate इसको हम electrosis से और इसको हम filtration evaporation common physical method होती उससे भी separate कर सकते हैं तो यह थी differences अब आपको answer करने कुछ question के now answer the following question first question explain compound and mixture with a suitable example आपको compound and mixture को explain करना एक suitable example के साथ तो आप इसका answer करेंगे compounds are substance made from atoms of different elements joined by chemical bonds they can only be separated by chemical reaction current like example carbon dioxide हो जाएगा तो compound ऐसे substance होते हैं जो दू या दो से जादा element को join करके या combine करके बनते हैं by the by chemical processes और यह separate हो सकते हैं only chemical reaction से जैसे एलेक्ट्रोसिस और इसका example हो जाएगा carbon dioxide मिक्षर है a mixture is made by simple mixing together elements and compounds एक मिक्षर कैसे बनाते हैं जब तो ही simple हम मिक्स कर सकते हैं elements को या compounds को mix करेंगे simply मिक्स करेंगे जहांपे कोई भी chemical reaction ने होगी कोई भी chemical reaction ने होगी और एक भी मिक्षर कंपाउंड मिक्षर के रिफिरेंस बता सकते हैं तो आप यहां से यह पूरी टेबल यह कर लेंगे यह आपका total इहर से points लेंगे यह आप worksheet में यह करेंगी देंगे आप answer में भी कर लेंगे या कोई एक जगे आप कर लेंगे यह आपका answer from the given list write them separately तो इसमें से सबसे पहले compound and mixture fine करने and pure substance भी fine करने तो आप इस कहां से करेंगे compounds हो जाएंगे water sugar salt carbon dioxide or hydrochloric acid और mixture हो जाएंगे sugar solution soil air milk brick तो यह हमारे mixture हो जाएंगे pure substances में only one है hydrochloric acid तो यह थी आपके आज की worksheet I hope आपको worksheet अच्छ समझ आ गई होगी अभी तक आपने में चैनल को subscribe नहीं करें तो प्लीज में चैनल को subscribe करें और उसकी बाद आने वाले बैल आइकन को प्रेस करें जिसे आपको हर वीडियो की notification time से मिलते रहे हम आपके ले इतनी मैनत करते हैं तो आप एक subscribe तो जरूर कर सकते हैं आपकी एक subscribe से मुझे बहुत कुशी मिलती है यह वीडियो अच्छ लगी तो और साथी आप हमारा telegram group join कर सकते हैं कभी कभार YouTube से वीडियो की notification नहीं जाती तो आप हमारा telegram group join कर सकते हैं वहाँ पे वीडियो जैसी publish होती है डाल दी जाती है और आप हम इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं थैंक्स वह वाच वीडियो बैबै गाई